गाजा युद्ध की वज़ा से मिडलीस्ट में जो आग भड़की थी अब वो एक ज्वाला मुखी की तरह धधक रही है और पूरा मिडलीस्ट इस ज्वाला मुखी में जुला सकता है वो इसलिए क्योंकि पहले तो इसराइल सिर्फ हमास और हिजबुला से लड़ रहा था लेकिन अब यमन का हूती लगातार इस आग को भड़काने में लगा है हूती पिछले एक साल से लगातार लाल सागर और इसराइल के भीतर मिसाइल और ड्रोन हमले कर रहा है अमेरिका और ब्रिटेन ने हूती के हत्यारों के ठिकानों पर एर स्ट्राइक की थी लेकिन उसके बाद भी हूती के हमले बदस्तूर जारी है और अब इसी कड़ी में हूती ने एक बार फिर से तेल अविब पर एक बहुत बड़ा हमला किया है हूती ने तेल अविब पर एक हाइपर सूनिक बेलेस्टिक मिसाइल दागी है हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायासारी ने खुद इस हमले की जानकारी दी है यायासारी का कहना है कि हूती के लड़ाकों ने तैल अविव में एक मिलिटरी टारगेट पर फिलिस्तीन टू हाइपरसॉनिक मिसाइल फायर की और ये मिसाइल इसराइल और अमेरिका के सब ही एर डिफेंस को भेते हुए टारगेट पर जाकर लगी है नफदत लुवात प्सारूख ये फिल्कोात लुवात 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 देला इसराइल इसराइली शर्क मंतिकी हम्ट्रूव लुवात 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 बार दारूप, जिता लगी है फुर ब persönlich नारूफ फ्सारूग बे एcidos मेरे लिती है वहीं दूसरे तरफ इसराइल के मीडिया ने भी इस तरह की कोई खबर नहीं दी है जिसमें इस मिसाइल को इंटरसेप्ट करने की बात कही गई हो और इस हमले की वज़ा से तेल अविव में 22 अक्टूबर 2024 की सुभा करीब 7 बजगर 45 मिनट पर हवाई हमलों के साइरन बजने लगे थे हाला कि इसराइली मीडिया ने ये जरूर कहा है कि लेबनान में हिजबुल्ला की तरफ से गाइडेड रॉकेट दागे गए हैं यहां पर आपको यह भी बता दे कि इससे पहले 18 अक्टूबर 2024 को हूती ने आरब सागर में मगैला पॉलिस जहाज पर काई ड्रोन हमले किये थे और इस हमले के बाद हूती ने कहा था कि उसने इस हमले में अपने लक्षे को हासिल कर लिया है हूती के मुताबिक इस जहाज ने कब्जे वाले फिलिस्तीनी बंदरगा में प्रवेश करने पर लगे बैन का उल्लंगन किया था आपको बता दे कि 7 अक्टूबर 2023 के बाद से हूती ने लाल सागर में 130 से ज्यादा हमले किये है बड़ी बात यह है कि हूती के हमले से पहले लाल सागर भूमध्य सागर से दुनिया का करीब 10 से 15 फीजदी वैश्विक व्यापार होता था जो आप पूरी तरहा से ठप हो गया है और अब शिपिंग कम्पनिया अपने जहाजों को दक्षिन अफरीका होते हुए भेज रही है और यह रूट काफी लंबा और खर्चीला भी है और यह हूती के हमलों का ही असर है कि पिछले साल अक्टूबर 2023 में स्वेज नहर से जहां रोजाना जहाजों की आवाजाही की संख्या ओस्तन अस्सी थी वही अब घट कर सिर्फ 29 रह गई है यह जानकारी Port Watch Database से मिली है जिसे IMF और Oxford University एक साथ मिल कर चलाते हैं और इसी अवधी के दौरान यानि पिछले साल अक्टूबर में इसी रूट पर रोजाना 48.9 लाख मीटरिक टन का व्यापार होता था जो अब घट कर मात्र 13.6 लाख मीटरिक टन रह गया है जानकारों का कहना है कि दक्षिन अफरीका के Cape of Good Hope रूट पर जहाजों को 10 से 14 दिन का अतरिक्त समय लगता है जिसकी वजा से माल धुलाई की कीमत पिछले साल से करीब 3 गुना तक बढ़ चुकी है और रूट में बदलाव करने से सिर्फ एक चक्कर में 10 लाख डॉलर का अतरिक्त इंधन ही खर्च हो जाता है झाल में झाल में 10 लाख इंधन ही खर्च हो जाता है झाल झाल